दोस्तों, आजकल गर्मियों का मौसम चल रहा है और गर्मियों के मौसम में nimbupaani पीना किसको पसंद नहीं होता। अगर आप चाहते हैं कि घर बैठे-बैठे आपकी हर एक समस्या दूर हो जाए और आपको हार्ट और लीवर से जुड़ी बड़ी बीमारियों से सुरक्षा मिले, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ एक दिन में एक nimbu khane ke fayde के बारे में बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि नींबू के सबसे ज्यादा फायदों को प्राप्त करने के लिए आपको नींबू का सेवन कैसे और कब करना है। नींबू में ऐसी कई सारी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपको बहुत सारे तरीकों में फायदा पहुंचाती हैं। आइए जान लेते हैं। नींबू का सबसे पहला फायदा यह होता है कि यह आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। नींबू विटामिन सी का एक बहुत अच्छा स्रोत होता है। एक नींबू में लगभग 31 मिलीग्राम विटामिन सी मौजूद होता है। हर रोज विटामिन सी की पर्याप्त मात्रा का सेवन करने से आपको हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी बीमारियों से सुरक्षा मिलती है और दिल की बीमारी होने का खतरा कम होता है। दिल की बीमारी के खतरे को कम करने के लिए सिर्फ विटामिन सी ही अच्छा नहीं होता, बल्कि नींबू में पाए जाने वाले प्लांट कंपाउंड्स भी दिल की बीमारी को होने से रोकते हैं। नींबू में हेस्पेरिडिन नाम का पदार्थ होता है जो हमारे शरीर में बुरे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है। एक रिसर्च में यह पाया गया है कि एक महीने तक नींबू का सेवन करने से लोगों के कोलेस्ट्रॉल लेवल तेजी से कम हुए हैं और उनकी नसों में ब्लॉकेज होने के चांसेस कम हुए हैं। नींबू का दूसरा फायदा होता है कि यह आपको वजन कम करने में मदद करता है। ऐसा माना जाता है कि नींबू का सेवन करने से आपको अपना वजन घटाने में मदद मिलेगी, लेकिन इसके पीछे भी एक कारण है। नींबू में पेक्टिन नाम का फाइबर मौजूद होता है जो आपके पेट को एक्सपेंड कर देता है, जिससे आपका पेट ज्यादा देर तक भरा हुआ रहता है और आपको भूख कम लगती है। यह भी माना जाता है कि सुबह-सुबह खाली पेट नींबू के साथ गर्म पानी का सेवन करने से आपको वजन कम करने में मदद मिलती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि गर्म पानी आपको कैलोरीज जलाने में मदद करता है। यह भी कहा जाता है कि नींबू में मौजूद प्लांट कंपाउंड्स की वजह से आपका वजन तेजी से नहीं बढ़ता और यह बिल्कुल सही है। नींबू का तीसरा फायदा है कि यह आपको किडनी स्टोन यानी गुर्दे की पथरी से बचाता है। नींबू में सिट्रिक एसिड भर भर के मौजूद होता है और जब हम सिट्रिक एसिड का सेवन करते हैं तो हमारे पेशाब की मात्रा बढ़ जाती है और हमारे पेशाब का पीएच लेवल भी बढ़ जाता है, जिससे पथरी नहीं बनती। एक दिन में सिर्फ आधा कप नींबू का जूस पीने से आपको किडनी में पथरी बनने से सुरक्षा मिल सकती है। नींबू का चौथा फायदा है कि इसका सेवन करने से आपको अनीमिया से सुरक्षा मिलती है। अनीमिया एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें आपके शरीर में आयरन की कमी हो जाती है। नींबू में भी आयरन की मात्रा पाई जाती है, लेकिन सिर्फ नींबू खाने से आपके पूरे दिन की आयरन की मात्रा को पूरा नहीं किया जा सकता। नींबू में कुछ ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो बाकी की खाने की चीजों से लिए गए आयरन को पचाने में मदद करते हैं ताकि हमारा शरीर उस आयरन को इस्तेमाल कर सके। आपका शरीर नॉन वेज चीज़ों से आसानी से आयरन को अब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन वेज खाने की चीज़ों से आयरन को इतनी अच्छी से अब्जॉर्ब नहीं कर पाता। लेकिन सिट्रिक एसिड और विटामिन सी का सेवन करने से जो नींबू में भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, इनसे आपके आयरन को पचाने की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है। नींबू खाने का पांचवा फायदा है कि नींबू आपको कैंसर से बचाता है। एक हेल्दी डाइट लेने से जिसमें फल और सब्जियों की भरपूर मात्रा हो, आपको कैंसर से बचा सकती है। एक स्टडी में यह पाया गया है कि वह लोग जो सिट्रस फ्रूट्स का सेवन करते हैं उनको कैंसर होने का खतरा बहुत कम होता है उन लोगों के मुकाबले जो लोग फल सब्जियों का सेवन बहुत कम करते हैं। सिट्रस फ्रूट्स ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिनमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है। नींबू भी इनमें से एक है। कुछ स्टडीज में नींबू में पाए जाने वाले कंपाउंड्स ने कैंसर के सेल्स को मारने में मदद की है, लेकिन यह अब तक साबित नहीं हुआ है कि हमारे शरीर में भी नींबू कैंसर को मारता है। साइंटिस्ट का ये मानना है कि नींबू में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमें कैंसर से बचाती हैं। नींबू खाने का छठवां फायदा है कि यह हमारी डाइजेस्टिव हेल्थ को बढ़ाते हैं। नींबू में पाए जाने वाला मेन फाइबर पेक्टिन होता है और पेक्टिन बहुत सारे health benefits के लिए जिम्मेदार होता है, जिनमें से एक है कि यह हमारे हाजमे को बेहतर बनाता है। पेक्टिन हमारी गट हेल्थ को बढ़ाता है और हमारे खाने से मिलने वाले शुगर और स्टार्च के हाजमे को धीरे करता है, जिससे हमारा ब्लड शुगर लेवल एकदम से स्पाइक नहीं करता। लेकिन यह ध्यान रखिएगा कि आपको यह फायदा नींबू की पल्प से मिलता है। जो लोग नींबू का रस पीते हैं, हो सकता है कि उनको यह फायदा ना मिले। अगर आप नींबू को जूस के रूप में सेवन करना चाहते हैं तो आप नींबू के जूस में नींबू की पल्प को भी जरूर ऐड करें, इससे आपको यह फायदा भी प्राप्त होगा। नींबू खाने का सातवां फायदा है कि यह हमारी लीवर की हेल्थ को बढ़ाता है। नींबू हमारे लीवर के लिए बहुत जरूरी होता है क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स एक साथ मिलकर हमारे शरीर में एक ऐसा पदार्थ बनाते हैं जो हमारे लीवर से टॉक्सिन्स यानी हानिकारक तत्वों को बाहर निकालता है और हमारे लीवर को डिटॉक्सिफाई करता है। नींबू हमारे लीवर को स्वस्थ रखता है और हमें फैटी लीवर जैसी बीमारियों से बचाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको नींबू को कैसे, कब और कितना इस्तेमाल करना चाहिए। आपको सुबह-सुबह एक गिलास गुनगुने पानी के साथ नींबू का सेवन करना है। हर रोज सुबह-सुबह एक नींबू का सेवन करने से आपके पूरे दिन की विटामिन सी की मात्रा पूरी हो जाएगी और आपको पूरे दिन में विटामिन सी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।